वो सब रातें अपना कर्ज चुकाती हैं जिनकी नींदें किताबों में खो जाती हैं। रात रात भर जाग कर पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपकी किस्मत के सितारे तो तभी चमकेंगे जब आपकी नींद अधूरी होगी। इस टाइप्स की कुछ लाइन मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी और गाइस बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट्स इसके देखने को मिल रहे हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स TARGET DAY 1 से ही उन लोगों में बेहतर इंप्रूवमेंट दिखना शुरू हो गया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो पहले 4 घंटा भी नहीं पढ़ पाते थे, आज वो बहुत ही अच्छे से इन टारगेट्स के दम पे 8 से 10 घंटा पढ़ पा रहे हैं। उसके बावजूद भी उनके पास टाइम नहीं बच रहा है। और ये मैं किसी और से या किसी से नहीं लिखवा रहा हूं, मैं आप लोगों से कह रहा हूं कि अगर सच में आपके अंदर कुछ भी बदलाव हुआ है TARGET DAY 1 को अचीव करके, गाइज प्लीज इस वीडियो के नीचे आप लोग कमेंट करिए और यहां पे अपनी प्रेजेंट दिखाइए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और बताइएगा ये जो लोग झूठा बता रहे हैं आपके अपने बड़े भाई को, जो झूठा साबित करना चाह रहे हैं, जो ये बता रहे हैं कि फेक स्क्रीनशॉट्स देता हूं मैं, आप उनको ये बता दीजिए कि आपने TARGET DAY 1 अचीव किया है, आपके अंदर क्या बदलाव देखने को मिला है, जो आप पहले पढ़ाई कर रहे थे उस पढ़ाई में और आज की पढ़ाई में क्या अंतर है। भले ही सेम टू सेम चीजें हों, लेकिन आप लोगों का लेवल हमेशा चेंज होगा। सिलेबस जब बदला नहीं है तो कुछ भी चीजें अलग नहीं होंगी, सब कुछ वही होगा, लेकिन आपको फिर भी बार-बार पढ़ना होगा क्योंकि अपने मार्क्स को इंप्रूव करना है। तो गाइज बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप लोगों का TARGET DAY 2 स्टार्ट करते हैं। मेरे को बताते हुए ये खुशी हो रही है कि जिन लोगों ने टारगेट्स को स्टार्टिंग से JOIN किया है और जिन लोगों ने सारी बातों को समझ लिया है कि क्यों मैं इस तरीके के टारगेट्स करवाता हूं, उन लोगों को इन टारगेट्स की वैल्यू पता चल गई है और अब उन्हें किसी और चीज की नीड नहीं है। मैंने अभी सिर्फ और सिर्फ 5 से 6 वीडियोस आप लोगों के, आ, ग्रुप में, ग्रुप में कह रहा हूं, आप लोगों की टेलीग्राम ऐप में और जो अपनी VIP GURU G ऑफिशियल एप्लीकेशन है उसमें शेयर की है। टेलीग्राम ऐप में सिर्फ ये बताया है आप लोगों को शेयर करके कि उन वीडियोस को देख लो, और मैं गारंटी देता हूं कि पूरे यूट्यूब के ऊपर जिस तरीके से मैंने आप लोगों को गाइडेंस उसके अंदर दी है, अगर वो आपको मिल जाए तो मुझे बता देना आप लोग किस तरीके से आप लोगों को ये 45 डेज का यूटिलाइज करना है, किस तरीके से आपको सिलेक्शन तक पहुंचना है। और सिर्फ हमारा मकसद सीबीटी 1 क्लियर करना बिल्कुल भी नहीं है, उसकी जो रियलिटी है वो मैंने जो आप लोगों को बतलाई है। जरूर से जरूर मैं आपसे चाहता हूं कि आप कमेंट में शेयर करें कि आप लोगों ने जो टारगेट 1 अचीव किया, जो आपने गाइडेंस वीडियोस देखी, अभी तो सिर्फ स्टार्टिंग है बेटा, आप मेरे साथ 45 डेज रहने वाले हो। जब 2 दिन के अंदर आपके अंदर इतना इंप्रूवमेंट हो सकता है तो आप सोचिए जब 45 डेज आप पढ़ेंगे तो आपके अंदर कितना इंप्रूवमेंट दिखेगा। इस चीज का आप अंदाजा लगाइए। जो लोग ये कह रहे थे कि कुछ नहीं हो सकता है, सब कुछ हो सकता है, बस अपने आप को झोंकने की जरूरत होती है, और वो आपने मेरे साथ झोंकना शुरू कर दिया है।
मेरे को कुछ करवाना नहीं पड़ता है, बस मैं आपके अंदर जुनून पैदा करता हूं, आपके अंदर जोश जगाता हूं, आपको गाइड करता हूं कि किस तरीके से आपको कौन सी चीज को कवर करना है, क्या तेरे लिए इंपॉर्टेंट है और क्या तेरे को नहीं पढ़ना है। इन सारी चीजों की इंपॉर्टेंस आपको तब समझ आएगी जब आप चार साल पढ़ने के बाद इधर से उधर इस इंस्टीट्यूट का कोर्स खरीद के, इस इंस्टीट्यूट का कोर्स खरीद के जब आप थक चुके होंगे, तब आपको समझ आएगा कि यार वो बंदा जो गाइड कर रहा था उसकी गाइडेंस की इतनी वैल्यू थी। कभी पता नहीं चलेगा आप लोगों को, अभी अभी पता नहीं चलेगा, क्योंकि मैं खुद जानता हूं ऐसे ऐसे लड़के हैं जो सिर्फ किताबें गलत पढ़ के अपने एक एक साल, दो दो साल, तीन तीन साल बर्बाद करते हैं। सिर्फ किताबें, अरे लेक्चर्स तो छोड़ ही दीजिए। अरे जो नया बच्चा आता है ना, उसको यह तक नहीं पता होता है कि कौन सी बुक से मुझे पढ़ना चाहिए, कौन से नोट्स मेरे को फॉलो करने चाहिए, क्या मेरे लिए सही है। ये जो करंट अफेयर्स की इतनी बड़ी बुक दिख रही है, इसमें मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, क्या मेरे को छोड़ना है, क्या मेरे को पढ़ना है। ये सारी की सारी चीजें आप लोगों को बेहतरीन तरीके से मैं गाइड करा रहा हूं। तो निश्चित तौर से ये बात बिल्कुल सही है कि वो सारी रातें अपना कर्ज चुकाएंगी जिन रातों की नींद किताबों में खो चुकी है। इस बात का ध्यान रखना। और मैं तो कर्ज चुकाने की बात नहीं कर रहा हूं, वो ब्याज समेत दस गुना, सौ गुना, लाख गुना करके वापस देंगी। जो रातें आपकी 45 खराब होंगी ना, ये आपकी पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ रातें बोल रहा हूं मैं, पैंतालीस सौ छोड़िए, आपकी पैंतालीस हजार तो होंगी नहीं, लेकिन पैंतालीस सौ रातों से कई गुना ज्यादा रातें आपकी अच्छी कर देंगी। आप सिर्फ 45 रात मेरे साथ जिस तरीके से मैं करवा रहा हूं, आप इस तरीके से मेहनत कर लीजिए, आपका देखने का नजरिया ही चेंज हो जाएगा। आप सिर्फ छह वीडियोस जो मैंने इसके अंदर दी हैं, आप लोगों की उन वीडियोस को भी देख लोगे ना, तो आपको पढ़ने के लिए कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद से पढ़ेंगे। तो गाइज I hope कि आप लोगों को ये बात समझ आई है। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए हम आपके चलते हैं टारगेट डे टू के ऊपर। तो गाइज ये आप लोगों की, ये तो मैं गारंटी देता हूं, गारंटी, मैं कोई ऐसी वैसी बात नहीं कर रहा हूं, मैं गारंटी देता हूं, सिर्फ ये टारगेट्स फॉलो कर लीजिए। किसी का बाप अगर आपका सीबीटी वन रुकवा दे तो मुझसे कह देना, लेकिन फॉलो करने का मतलब बेटा यह होता है कि जो चीज कंप्लीट करवा दी गई है उसमें कम से कम 90% स्कोर आपका होना चाहिए। 90% का मतलब जैसे आपने कोई चैप्टर कंप्लीट किया तो 10 में से 9 मार्क्स या 8 मार्क्स तो आपके स्कोर होने चाहिए, तब मैं मानता हूं कि आपने टारगेट को अचीव किया है। हो सकता है कि इस टाइम पे कोई आदमी आ, मैंने पूरा टारगेट दिया उसका, उन्होंने 100 मार्क्स का मान लो टेस्ट लगाया तो वो 30 क्वेश्चंस कर पा रहा है। इसका यही मतलब है कि वो बच्चा न्यूली ज्वाइन है, उसने कुछ किया नहीं है पहले से, बिल्कुल रद्दी है, तब उसका ये हाल है। अगर थोड़ा सा भी समझदार बच्चा है तो 100 क्वेश्चन का अगर मैं टेस्ट करा दूं तो वो बच्चा 70 के आसपास मार्क्स करेगा, 60 के आसपास मार्क्स करेगा। और जो ओल्ड स्टूडेंट है जिनको लग रहा है कि सेम ही चीज तो पढ़नी है, बेटा इसी सेम चीज को पढ़ के तुम उस टेस्ट के अंदर अब 80 प्लस स्कोर करोगे, हो सकता है 90 कर जाओ, 95 कर जाओ। और मैं यही तो चाहता हूं कि जो आपका सिलेबस है वो आपका 100% श्योर हो जाए, क्योंकि मैं जो टारगेट देता हूं वो पूरा का पूरा आपके सिलेबस बेस्ड है, फालतू की चीजें इसके अंदर कुछ नहीं है। पहले भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल ने इस चीज को कॉपी करने की कोशिश की, लेकिन इतनी कंसिस्टेंसी और इतनी मोटिवेशन और हर टाइम टू टाइम आपको मोटिवेट करना, आपको बताना कि क्या चीज सही है क्या नहीं है, वो कर नहीं पाए, इसलिए वो टिक नहीं पाए। इसलिए मैं आज तक आपके साथ हूं। गाइस गारंटी के साथ कह रहा हूं, ये 2,82,000 छोड़िए, मैं आपका सीबीटी 2 क्लियर कराने की भी गारंटी देता हूं। सीबीटी 2 में 1.5 लाख बच्चा क्लियर होगा और मैं इन 45 डेज के अंदर आपको इतनी मेहनत करनी सिखा दूंगा कि किसी का बाप आपका सीबीटी 2 भी नहीं रोक पाएगा, ठीक है। लेकिन मैंने आपसे समझाया है, आपने देखी होगी वीडियो, सीबीटी 1 सीबीटी 2 क्लियर करना मेरा एम है ही नहीं। मैं अपने बच्चों को सिर्फ ये नहीं सिखा रहा हूं, मैं कह रहा हूं फाइनल सिलेक्शन कैसे लेना है। अरे दुनिया सीबीटी 1 सीबीटी 2 साइको क्लियर करेगी, लेकिन फिर भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा, इस चीज को देख लेना। ये बात मैंने आप लोगों को बता दी है वहां पे बहुत अच्छे से। टेक्नीशियन वाले स्टूडेंट्स, जेई वाले स्टूडेंट्स, दिल लगा के तैयारी करते रहिए। आपको जो कंटेंट दिया जा रहा है वो अपने आप में बेस्ट है, इसलिए कोई नहीं रोक पाएगा। पहले दिन आपने बहुत सारी चीजें कंप्लीट कर ली हैं, मैथ्स के भी बहुत टॉपिक, रीजनिंग के भी, साइंस के भी, तीन तीन टॉपिक रीजनिंग के हम एक एक टारगेट में कंप्लीट कर रहे हैं। तो समझिए निश्चित तौर से चीजें तो फंसेंगी ही फंसेंगी एग्जाम में। दो सौ निन्यानवे रुपए इसकी कीमत रखी हुई है, कायदे में गाइडेंस की कोई कीमत नहीं होती, इस चीज को आप समझ लीजिएगा। इस चीज को आपको तब समझ आएगा जब किसी ट्रेडर, जो बहुत अच्छा ट्रेडर है, उससे कहो आपकी सर मेरे को सिर्फ अपने 10 मिनट दे दीजिए, और वो आपको 10 मिनट के भी 1 लाख रुपए भी दोगे आप, तब भी आपके अपने पास नहीं बैठने देगा। समझ आ रही है ना? तो इन सारी चीजों को आप अभी नहीं समझोगे, अभी तो मैं आप लोगों को समझा रहा हूं। इन डेप्थ सिलेबस एनालिसिस अभी बाकी है। बुक्स की वीडियो आप लोगों को आज रात यानी कि इसके बाद मिल जाएगी, आज रात रात में अपलोड हो जाएगी। कौन सी बुक्स आपके लिए बेस्ट है इस टाइम के लिए। पहले मैंने बुक्स की वीडियो दी हुई है, लेकिन उस वीडियो से अभी कुछ छोटी बुक्स की भी नीड है आपको। अगर आप लेट नए स्टूडेंट हैं, आपने पहले यूथ यूथ नहीं पढ़ रखी है और अब आप यूथ पढ़ना शुरू करेंगे तो बहुत मोटी बुक है, इसलिए आपको कुछ छोटी चीजों की जरूरत पड़ेगी, तो वो मैं बताऊंगा कैसे करना है। देखिए मैंने करंट अफेयर्स की आपकी टेंशन खत्म कर दी है, रीजनिंग की मैंने टेंशन खत्म कर दी है, स्टैटिक जीके मैं अपनी दूंगा, करंट अफेयर्स मैं अपनी दूंगा, रीजनिंग के मैं अपने नोट्स पढ़ा रहा हूं, मैथ्स आपको कवर करना है, और साइंस के लिए एनसीईआरटी की मैं मार्किंग दे रहा हूं। और अगर एक्स्ट्रा फैक्ट कोई आ रहा है तो आप अपनी एनसीईआरटी की बुक पे लिखिए। क्लास 9th और 10th की एनसीईआरटी आपके पास होनी चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनको ये नहीं पता है कि उसके अंदर चैप्टर कौन कौन से हैं, तो गाइज एक बार देख लीजिए।
ये चैप्टर्स आपके हैं, ये देख लीजिए, ये चैप्टर्स आपके हैं सारे के सारे चैप्टर्स। इसमें जो मोस्ट इंपोर्टेंट लिखे हैं वो फिजिक्स और केमिस्ट्री के चैप्टर्स हैं, बाकी बायो भी हम कंप्लीट कराएंगे, उसकी आप टेंशन मत लीजिए, लेकिन इतना जरूर कर लेना आप। ये आपके चैप्टर्स हैं, एक बार देख लीजिए इंग्लिश में भी। इन सारे चैप्टर्स को मैं आप लोगों को देता हूं पूरी तरीके से मार्क करके। अभी मैं सिलेबस को बेहतरीन तरीके से आपके साथ एनालाइज करूंगा तो आपको खुद पता चल जाएगा कि किस तरीके से चीजें चल रही हैं। तो गाइज अगर आप अभी भी जुड़ना चाहते हैं तो देर नहीं हुई है, अभी सिर्फ एक टारगेट हुआ है, कर लोगे। लेकिन अगर लगातार तीन चार टारगेट चले गए तो फिर आप हमारी चोट नहीं पकड़ पाओगे, इस चीज को समझ लेना। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के चलते हैं आप लोगों के बेहतरीन तरीके से टेस्ट आपने लगाए होंगे, कितने ज्यादा टेस्ट थे उनका मजा लिया है आप लोगों ने। तो ये है हमारा महासंग्राम डे टू और असर तो आप लोगों को दिख ही रहा होगा। अब चलते हैं आपके TARGET DAY 02 पे। न्यू स्टूडेंट जिनको कुछ नहीं मिल रहा है, इस वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा, उन चीजों को कवर कीजिएगा। गाइस चलते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट चीजों पे और हम लोग बात करते हैं। आप देखिए अपने स्टैटिक जीके के टॉपिक को, मेरा पेन नहीं मिल रहा है, आ, पेन कहां चला गया गाइज, मेरा पेन नहीं मिल रहा है। चलिए कोई बात नहीं, चलते हैं और स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम के टाइम को गवाए हुए। सबसे पहले जो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है वो मैंने यहां डाला है static GK and current affairs के अंदर, कौन क्या कहां हु व्हाट एंड वेयर। ये आप लोगों का स्पीडी का पेज नंबर वन है, है तो पेज नंबर वन, लेकिन आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको दिखाता हूं, ये देखिए आप। अब आप क्या पढ़ेंगे, आप स्पीडी उठाएंगे, एक न्यू स्पीडी दे दीजिए। देखिए मैं लेटेस्ट स्पीडी भी ले आता ले आया हूं जो आपको इंपॉर्टेंट चीजें मिल जाएंगी। देखिए ये स्पीडी है लेटेस्ट। आप क्या पढ़ेंगे इसके अंदर, सब कुछ पढ़ने की कोशिश करेंगे। इधर भी सब कुछ याद करने की जरूरत नहीं होती है बिल्कुल भी। आप सोचेंगे सब कुछ याद कर लूं मैं सब कुछ, लेकिन ऐसा करना नहीं होता है। करना होता है ये, करना होता है ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस तरीके की चीजें करनी होती हैं। और ए ये देख लीजिए, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मार्क करके दी जाती हैं। और ये भी एक बार मार्किंग से काम नहीं चलता है। मैंने सितंबर जून से लेके अब तक सारी मार्किंग आप लोगों को बताई कि कौन सी चीज इंपॉर्टेंट है कौन सी नहीं है। अब मैं फिर से कह रहा हूं कि पिछली बार जो चीजें मैंने आपको फर्स्ट पेज दिया था वो फर्स्ट पेज और आज के टारगेट का फर्स्ट पेज देख लेना। जो ये कह रहे हैं ना सब कुछ सेम ही तो है, बेटा क्वेश्चंस गलत करके आ जाओगे। जो पहले पेज दिया था उसकी इंपॉर्टेंस और आज की इंपॉर्टेंस में बहुत अंतर हो जाएगा। आज के पेपर को देखोगे आप तो उसमें कुछ नई चीजें देखने को मिलेंगी आपको, और वो चीजें अगर आपने अपडेट नहीं करी तो आप क्वेश्चंस 1.33 मार्क्स जाएगा बेटा। एक क्वेश्चन गलत होने से 1.33 मार्क्स जाएगा। इसलिए अपडेटेड कंटेंट पढ़ने की जरूरत है। और इन टारगेट्स में जो चीजें दी जाएंगी वो पूरी तरीके से अपडेटेड है। इसीलिए कल मेरे को 50 किलोमीटर डिस्टेंस पे जाना पड़ा इसे लेने के लिए। पूरी सिटी में ढूंढी, ओरिजिनल बुक नहीं मिली, लोकल बुक मिल रही थी, वो मैं लेके नहीं आया क्योंकि मैं लोकल बुक पहचान लेता हूं, मुझे पता है असली और नकली की पहचान भी मैं आप लोगों को बताई थी पहले। फिर भी बुक्स में आज वीडियो मिलेगी रात को, वो वाली वीडियो आप देख लीजिएगा। मार्च एंड अप्रैल की मोस्ट इंपोर्टेंट डेट्स करनी है, पहले भी मैंने डेट दी, जो मार्क करके दे रहे हैं इंपॉर्टेंट, अगर आपसे सारी नहीं हो रही है आप उतनी कर लीजिए जो मार्क करके दे रहे हैं, उतना ही मोर देन इनफ है। इसके बाद बात करते हैं आप लोगों की भारतीय संविधान। देखिए इसके लिए मैं आपसे ये कहूंगा, भारतीय संविधान के बेसिक्स हमें पढ़ना है कि कब हमारा संविधान लागू हुआ, कब कब सभाएं हुई, इसके बारे में पढ़ेंगे संविधान सभा। अब देखिए बात यह थी कि ग्रुप डी में बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछ लिए गए संविधान से, इसलिए मैंने संविधान को पढ़ाना शुरू किया। एनटीपीसी के अंदर भी बहुत ज्यादा चीजें पूछी गई। मैं संविधान के तो मेरे पास ऑलरेडी नोट्स हैं, मैंने ग्रुप डी दो हजार जो बाईस वाला पेपर था उससे पहले ही प्रोवाइड करा दिया था CRASH COURSE के अंदर। तो मैं ये चाहता हूं कि अगर आप कोई चीज छोड़ना चाह रहे हैं, आपसे नहीं हो रही है, तो आप इस चीज को स्किप कर सकते हैं अगर आपको ज्यादा लग रहा है तो। लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप इस चीज को करें, अगर टाइम नहीं है तो मत करिएगा। इसे लिखिए तो इसे लिखिएगा तो बिल्कुल भी मत, इसे लिखने की तो बिल्कुल आवश्यकता नहीं है इतनी सी भी। आप चाहोगे तो मैं अपने नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, उनको प्रिंट करा के पढ़ सकते हो। इसे लिखना मत क्योंकि टाइम वेस्ट होगा, एक बार रीडिंग मार सकते हो सिर्फ। लेटेस्ट एब्रीविएशंस, नवीनतम सब संक्षेप, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रेलवे के एग्जाम्स हो, कोई भी एग्जाम हो, आप देखते हैं कई बार पूछता है हार्प की फुल फॉर्म बताइए, एचटीटीपी की फुल फॉर्म बताइए, जीएसटी की फुल फॉर्म बताइए, इस तरीके की कोई योजनाएं चलती हैं उनकी फुल फॉर्म पूछता है। इस तरीके से जितने भी नवीनतम, जैसे अभी चैट जीपीटी है, एआई है, बहुत सारे नए नए वर्ड जो है इंट्रोड्यूस होते हैं, उन चीजों की आपसे फुल फॉर्म पूछी जाती है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से फुल फॉर्म आपको लेटेस्ट वाली मैं दूंगा मार्क करके, उसमें भी इंपॉर्टेंट मार्क करके दूंगा, तो उनको आप याद करिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं मिलिट्री एक्सरसाइजेस, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद नहीं होता होगा। देखिए करा तो कोई भी सकता है, मैंने कहा ना करा तो कोई भी सकता है, लेकिन आपको सिर्फ करने से मतलब नहीं है। एक बात बताओ ना, अगर मैं कह दूं ये एक्सरसाइज ये होती है, इसके साथ ये दोनों की होती है, देखो भाई नोमैडिक एलिफेंट जो होती है वो इन दोनों के बीच होती है, इन दो देशों के, देखो भाई ये वाली एक्सरसाइज इन दोनों के बीच होती है, तो क्या आप याद कर लोगे? अरे हर चीज को याद करने की एक ट्रिक होती है, उस ट्रिक से ही आप लोगों को चीजें याद करनी होती है। इसीलिए मैं कहता हूं कि जिस इंस्टीट्यूट के पास आप पढ़ रहे हो क्या वो उस लेवल का कंटेंट आपको दे पा रही है? क्योंकि उसने पढ़ा तो दिया भाई, नोबेल प्राइज पढ़ा तो हर कोई सकता है, लेकिन क्या सिर्फ पढ़ना जरूरी है? याद हुआ या नहीं आपको, ये इंपॉर्टेंट है। याद कैसे होगा? याद होगा ट्रिक से, कुछ लॉजिक बैठाने से। अब लॉजिक आपका टीचर को तो रोज डेली छह घंटे पढ़ाना है, इस बैच में, उस बैच में, जीडी के बैच में पढ़ाना है, बिहार के बैच में भी पढ़ाना है, एएलपी में पढ़ाना है, ग्रुप डी, तो उसके पास इतना टाइम है कि वो लॉजिक बना लेगा। लॉजिक जो इंसान ने पूरा वीक लगाया है उस चीज पे, उस चीज का आप यूटिलाइज करिए। बार बार कहता हूं, लोग कहते हैं कि आपने ये वाली वीडियो सजेस्ट कर दी भैया, अबे वो सजेस्ट इसलिए की है कि तुम पेड वाले लेक्चर में भी वो वीडियो नहीं प्राप्त कर सकते। वो वीडियो उतनी बेस्ट है कि आपको वो याद करा दे रही है। कराने को तो मैं खुद से भी करा सकता हूं, लेकिन सोचिए आप, जिस इंसान ने अपना पूरा एक महीना हफ्ता लगा दिया उस ट्रिक को बनाने के लिए, आपको याद कैसे हो इस चीज को सोचने के लिए, मैं अपना लेक्चर आपको प्रोवाइड करा दूं, आप उसमें खुश हैं या उसकी मेहनत में खुश हैं जिस इंसान ने इतनी मेहनत से वो लेक्चर बनाया है। तो मेरा कर्तव्य बनता है एज ए गाइडर कि मैं आपको वो चीज बताऊं कि देख बेटा, मुझसे इतना अच्छे से नहीं हो पा रहा है, मैं तुझे करवा भी नहीं सकता इतने अच्छे से ये जीके का टॉपिक, तू इससे याद कर ले, बहुत आसानी से याद हो जाएगा। ये एक अच्छे गाइडर, अच्छे बड़े भाई की या फिर एक अच्छे टीचर की गुण है जो अपने बच्चे को आगे बढ़ाना चाहता है, वो इस तरीके की बातें कर सकता है कि बेटा तुम इससे पढ़ लो, मुझसे ये चीज नहीं होगी। अगर मैं कहूं मुझसे ही कर, मुझसे ही कर, तब आप कहीं ना कहीं मार खा जाओगे। आगे बात करते हैं साइंस के अंदर force and laws of motion, ये हमारा क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी का चैप्टर है, जो चैप्टर नंबर नाइन है। एट हमने कंप्लीट कर लिया। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि भैया कुछ चैप्टर एनसीईआरटी से हट गए हैं, क्या हमें वो चैप्टर करने चाहिए? बिल्कुल करने चाहिए, क्योंकि एनसीईआरटी से हटने का मतलब नहीं है कि रेलवे में भी वो चैप्टर नहीं आएंगे। हाँ भाई, एक रेयर केस है कि ना आए, लेकिन 99.9% पॉसिबिलिटी है कि आएगा। पीरियोडिक टेबल से क्या क्वेश्चन छोड़ देंगे? अगर पीरियोडिक टेबल हटा दी गई है लेटेस्ट एनसीईआरटी से या कोई टॉपिक हटा दिया गया है, तो क्या गारंटी है कि आपके यहां नहीं आएगा? ये कंपटीशन एग्जाम है, ये आपका बोर्ड का पेपर नहीं है जो आप कुछ कर लोगे। अगर क्वेश्चन आ गए तो क्या करोगे? इसलिए आपको पढ़ के ही जानी है, उस चीज को आप छोड़ दीजिए। Force and laws of motion, ये हमारा चैप्टर है। Basics only theory part, no no no, पूरा कंप्लीट चैप्टर हमें करना है। ये ये इसको मैं अभी एडिट कराऊंगा, ये कंप्लीट चैप्टर करना है। इनको मैं बताना भूल गया था ये बात कि इस बार हमें ये force and laws of motion complete करना है। साथ में मोशन चैप्टर के इस बार मोशन और force and laws of motion के एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। मैं आपको टेस्ट भी दिलवाऊंगा इन दोनों चैप्टर्स का, जो लेटेस्ट होगा, पुराने भी पढ़े हैं, लेटेस्ट भी दिलवाऊंगा, जिससे कि जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको और ज्यादा बेनिफिट मिल सके। और साथ में आपको न्यूमेरिकल्स भी करवाऊंगा, इसलिए आप घबराइए मत, न्यूमेरिकल्स इस वीडियो के बाद बनने लगेंगे, टारगेट डे टू के बाद बनने लगेंगे। टारगेट्स बहुत सिस्टमेटिक वे में जाते हैं, इसलिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है।
इसके बाद बात करते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन तंत्र हमारा सिलेबस में है, ये हम कवर करेंगे। और the fundamental unit of life का पिछली बार हमने हाफ चैप्टर कवर किया था, इस बार बाकी आधा चैप्टर कंप्लीट करेंगे और इस बार हमारा ये पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। इस तरीके से दो टारगेट के अंदर हमने एनसीईआरटी के तीन चैप्टर्स कवर कर लिए, एक बायो का चैप्टर और दो हमने फिजिक्स के चैप्टर कंप्लीट कर लिए। अब हम आगे बढ़ लेते हैं जल्दी से, क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाती है, फिर आप लोग भी कहते हैं। तो गाइज आगे बढ़ते हैं मैथ्स के अंदर। तो मैथ्स में हमने नंबर सिस्टम पूरी तरीके से कर लिया था, लंबा चैप्टर था, फिर भी अगर कुछ बच्चों का छूट गया है तो वो इस बार उसे कर लेना, थोड़ा बहुत जो बचा था फिर भी डाल दिया है मैंने कि आप लोग कर सकें, इस चीज को देख लेना। नंबर सिस्टम के लेक्चर सब प्रोवाइड करवाए जा चुके हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखना चाहो तो अपनी यूथ की बुक से, अगर आप नए हो तो किसी छोटी बुक से देख सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आप कोई भी बुक फॉलो कर सकते हैं, एस के झा सर की बुक भी फॉलो कर सकते हैं जो छोटी छोटी आई है, प्लेटफॉर्म की भी छोटी वाली बुक फॉलो कर सकते हैं, मैं बताऊंगा बुक्स। इस बार जो हमारा मेन चैप्टर है, अरे यार ये बेसिक्स लिख देता है बंदा, समझ नहीं आता। इस बार बेसिक नहीं है, एचसीएफ एंड एलसीएम पूरा का पूरा कंप्लीट करना है। ये कंप्लीट चैप्टर लिखिए, आपको अभी जब मिलेगा तो कंप्लीट चैप्टर लिखा हुआ ही मिलेगा इसके अंदर, तो आपको इस बार कंप्लीट चैप्टर करना है। ये अच्छी बात है कि ये पहले वाले चैप्टर से छोटा है, एचसीएफ एंड एलसीएम पहले वाले चैप्टर से छोटा है, उतना बड़ा ये चैप्टर नहीं है। बहुत आसान चैप्टर है, हम लोग इसे कवर करेंगे और एक से दो नंबर का वेटेज इसका भी देखने को मिलता है। रीजनिंग के अंदर अगर मैं बात करूं तो आपने नंबर सीरीज पहले करी, मिसिंग नंबर किया, तो उस चीज के आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर नहीं लगाए हैं तो लगा लेना, इसीलिए डाल दिया है। अदरवाइज कोडिंग डिकोडिंग आप पूरा कर चुके हैं, इसके भी प्रीवियस ईयर लगा लेना। बात है इस बार हमारा जो मोस्ट इंपोर्टेंट चीजें हैं वो है अल्फाबेटिकल सीरीज, ये हमें कवर करनी है, और एनालॉजी एंड सिमिलैरिटीज, इन दो चीजों को कवर करेंगे। पिछली बार भी हमने इसका एक लेक्चर देखा था, इस चीज को मैंने इसलिए डाल दिया है क्योंकि ये आपके जीके का भी पार्ट है और एनालॉजी और सिमिलैरिटी का कोई अंत नहीं है। चाहो तो 10 मिनट में चैप्टर को खत्म कर दो और ना चाहो तो 10 दिन में चैप्टर खत्म नहीं होगा। इसलिए इसकी जो चीजें हैं उनको आपको लगातार अभी से पढ़ना पड़ेगा। बहुत ज्यादा चीजें होती हैं तो थोड़ा थोड़ा बस देखो, कई बार क्या होगा स्त्रीलिंग का पुल्लिंग करवा रखा होगा, कई बार क्या होगा ग्रामर मतलब सिर्फ ग्रामर करवा रखी होगी कि हिंदी की इंग्लिश करा रखा होगा, कई बार अपोजिट वर्ड होगा, इस तरीके की चीजें होती हैं, बहुत आसान होती है, बस आपको करना आना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारे लोगों का टारगेट है। जरूर से जरूर मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप नए स्टूडेंट हैं और आपको कोई जरिया नहीं मिल रहा है कि किस तरीके से तैयारी करें, तो आपके लिए ये रामबाण साबित हो सकते हैं। एकदम बेहतरीन तरीके से आप लोगों के अंदर मार्क्स में इंप्रूवमेंट दिखेगा, एक नया जोश दिखेगा आप लोगों को तैयारी में, जो आज से पहले कभी नहीं दिखा होगा। और जो नए बच्चे हैं या पुराने बच्चे हैं, भैया जो टारगेट्स अचीव कर रहे हो, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप टारगेट अचीव कर रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर किया करिए, अपनी उपस्थिति कम से कम दिखाइए, नहीं तो मेरे को बहुत बुरा लगता है कि हमारे बच्चे हम लोगों को लाइक तक नहीं कर रहे हैं, तो बहुत बुरा लगता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो अगर आपको बेनिफिट मिल रहा है तो कमेंट में भी करके बताइए मेरे को कि हाँ भैया हमें बेनिफिट मिल रहा है। पहले मैं तीन घंटे ही पढ़ता था, आज मैं आठ घंटे पढ़ पा रहा हूँ। पहले मैं भटकता रहता था, ये पढ़ूं ये पढ़ूं ये पढ़ूं, लेकिन आज मुझे कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। सुबह उठो, टेलीग्राम ओपन करो, सारी की सारी चीजें आई हुई मिलती हैं कि ये वाला लेक्चर कंप्लीट करना है, ये करना है, ये करना है, ये पीडीएफ से ये चीज करनी है, हर चीज मिलती है। और अभी और आसान होगा जब मैं आपको अपने नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, तो आपके लिए और खेल हो जाएगा सब कुछ। अभी तो आप नोट्स बनाने के झंझट में पड़े भी रहोगे, फिर वो भी खत्म हो जाएगी। तो गाइज ये बेस्ट आप लोगों के लिए है, तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, मेरे को भी अच्छा लगेगा। गाइज मिलेंगे फिर नेक्स्ट टारगेट्स के साथ और बेहतरीन तरीके से अपने टारगेट्स को अचीव करिए। आज रात को आपको बेस्ट बुक्स की वीडियो मिल जाएगी। ये जो टेस्ट सीरीज वाली चीजें हैं ये भी एप्लीकेशन में दिखना शुरू हो जाएंगी। आपकी टेस्ट सीरीज कहाँ है क्या है ये सब बता चुका हूं। तो ये दो सौ निन्यानवे रुपए का लालच आपको अपनी जिंदगी भर पछतावा देगा, देख लीजिएगा आप, क्योंकि आप लोगों के ही साथ के बच्चे जो अभी टारगेट्स फॉलो कर रहे हैं, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा स्क्रीनशॉट, जैसे मैं पहले वालों के दिखा रहा हूं ऐसे ही मैं इन लोगों के भी दिखाऊंगा, और आप लोग देखिएगा कि कितने ज्यादा बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं। इस चीज को आप देखिएगा, क्योंकि मैं जानता हूं, मैं जानता हूं कि जिस तरीके का हम कंटेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं वो एकदम बेहतरीन कंटेंट है। वेलकम वीडियो में सबसे पहले मैंने आप लोगों का एग्जाम का डर खत्म किया। इसके बाद मैंने तीनों एग्जाम्स को किस तरीके से निकालना है एक साथ ये बताया। ओल्ड स्टूडेंट के लिए बयालीस मिनट की वीडियो दी जो आपकी आंखें खोल देगी। ये वीडियो मैंने तीस मिनट की दी जो आपकी आंखें आई ओपनिंग वीडियो है। ये वीडियो ही ऐसी है जो आप लोगों का पैसा छोड़िए, ये दो सौ ढाई सौ रुपए तो कोई औकात ही नहीं है। जो इन चीजों में बताया है ना, ये अकेली वीडियो आपके कोर्स का पैसा वसूल करवा देती है। इतनी इंपॉर्टेंट वीडियोज हैं ये। और ऐसे ही आंखों का किस तरीके से ख्याल रखना है ये वाली चीजें आपको बताई गई। अब टेस्ट सीरीज आप लोगों को जो मिलनी है वो भी इसके अंदर है, लेकिन जो न्यू स्टूडेंट है मैं उनसे ये कह रहा हूं बार बार, भैया आप ज्वाइन हो गए हो तो प्लीज आप ये वाला जो चीज यहाँ टेस्ट है आपके, आपको इसी के अंदर टेस्ट मिलेंगे। ये टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना, यही आप लोगों का सब कुछ है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट टारगेट के साथ। कमेंट करना और लाइक करना मत भूलना, ये आप लोगों की पॉजिटिविटी और मेरे लिए गुरु दक्षिणा है। आप अगर लाइक करते हैं वीडियो को तो मेरे को लगता है कि मेरा बच्चा यहाँ प्रेजेंट है और इस चीज का लुत्फ उठा रहा है। तो गाइज आप लुत्फ उठाइए, मैं आपके साथ हूं। दिन रात जाग जाग के हम आप लोगों को वहां तक पहुंचा देंगे जहां तक आपने सोचा भी नहीं होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर।